नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जब से आपने ग्रुप डी का आंसर की चेक किया है तब से आपके मन में ये जिज्ञासा उठ रहा होगा कि आपका परसेंटाइल स्कोर कितना बढ़ेगा, क्योंकि आपको भी ये भली भांति पता है कि यहाँ पे सिलेक्शन आपका आपके परसेंटाइल स्कोर के बेसिस पे होने वाला है, रॉ स्कोर से कुछ भी नहीं होगा। और ये भी आपको भली भांति पता है कि यदि आपका शिफ्ट मॉडरेट या फिर टफ रहा है, ऐसी स्थिति में आपका परसेंटाइल स्कोर काफ़ी बढ़ेगा, जबकि आपका शिफ्ट इजी रहा है और आपके मार्क्स काफ़ी कम आ रहे हैं तो आपका परसेंटाइल स्कोर काफ़ी कम बढ़ेगा। और दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पे रैंक आईक्यू के डेटा पे आधारित मैं कंप्लीट एनालिसिस आपको बताने वाला हूँ कि आपका शिफ्ट इजी था, मॉडरेट था या फिर हार्ड था। इससे पहले दोस्तों आप अपने एडमिट कार्ड के अंदर चेक कर लें कि आपका किस डेट में एग्ज़ाम था और कौन से शिफ्ट के अंदर एग्ज़ाम था। देखिए दोस्तों, यदि आपके शिफ्ट का यहाँ पे एवरेज स्कोर, ठीक है, आपके शिफ्ट का जो एवरेज स्कोर है वो काफ़ी ज़्यादा गया है, काफ़ी हाई गया है, तो ऐसी स्थिति में आपका जो शिफ्ट था दोस्तों वो इजी शिफ्ट था, ठीक है। वहीं आपके शिफ्ट का एवरेज स्कोर काफ़ी कम गया है, इसका मतलब ये है कि आपका शिफ्ट जो है वो हार्ड शिफ्ट था, इस कारण से लोग वहाँ पे स्कोर नहीं कर पाए। तो यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कि आपके डेट के अंदर जो आपका एग्ज़ाम जिस शिफ्ट में हुआ था उस वो शिफ्ट कैसा था, इजी था, टफ था या मॉडरेट था, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Northern Railway Delhi का। इससे पहले मैं आपको वेस्टर्न रेलवे मुंबई का बता चुका हूं और बारी बारी करके सभी आरआरसी का मैं कंप्लीट करवा दूंगा। सो दोस्तों आप जिस भी आरआरसी हैं अपने डेट के अंदर अपने शिफ्ट का देख लें एनालिसिस कि आपका शिफ्ट कैसा था, इजी था, मॉडरेट था या फिर टफ था। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए साथियों, 8 सितंबर की बात कर लेते हैं। सेकेंड शिफ्ट का एवरेज स्कोर 42, टॉपर का 81, टोटल कितने पार्टिसिपेट किए कैंडिडेट तो 1033। 8 सितंबर थर्ड शिफ्ट 46, 9 सितंबर सेकेंड शिफ्ट 40, 9 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट यानी फर्स्ट शिफ्ट 47, 9 सितंबर यहाँ पे मॉर्निंग शिफ्ट 45। देखिए दोस्तों ये इवनिंग वाला शिफ्ट है, ठीक है। 12 सितंबर यहाँ पे दोस्तों सेकेंड शिफ्ट 45 स्कोर रहा है। वहीं दोस्तों 12 सितंबर यहाँ पे थर्ड शिफ्ट 46, 12 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 48, 13 सितंबर यहाँ पे दोस्तों सेकेंड शिफ्ट 48 स्कोर है। दोस्तों 13 सितंबर थर्ड शिफ्ट 43, 13 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 46, 14 सितंबर यहाँ पे दोस्तों सेकेंड शिफ्ट 53, 14 सितंबर थर्ड शिफ्ट 51, 14 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 52, 15 सितंबर यहाँ पे दोस्तों आपका सेकेंड शिफ्ट 51, 15 सितंबर थर्ड शिफ्ट 50 स्कोर रहा है।
दोस्तों 15 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 49 16 यानी 16 सितंबर सेकेंड शिफ्ट 49 16 सितंबर थर्ड शिफ्ट 50, 16 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 50, 17 सितंबर यहाँ पे सेकेंड शिफ्ट 50, 17 सितंबर थर्ड शिफ्ट 46, 17 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 50, 18 सितंबर सेकेंड शिफ्ट 50, 18 सितंबर थर्ड शिफ्ट 45, 18 सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट 46 स्कोर रहा है। 19 सितंबर सेकेंड शिफ्ट 51, 19 सितंबर फर्स्ट शिफ्ट 46। तो दोस्तों फाइनली मैंने सारा डेट के अंदर जितने भी शिफ्ट हुआ है Delhi zone का सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। आप अपना एक बार डेट को और अपना शिफ्ट को चेक कर लें और पता कर लें कि आपका शिफ्ट का एवरेज स्कोर कितना आ रहा है। यदि एवरेज स्कोर काफ़ी कम है, इसका मतलब है कि आपके शिफ्ट के अंदर छात्र अच्छे स्कोर नहीं कर पाए हैं, क्योंकि आपका शिफ्ट जो है वो हार्ड था। ऐसी स्थिति में आपका कम भी मार्क्स आ रहे हैं तो परसेंटाइल स्कोर आपके काफ़ी बढ़ेंगे और फिर आपको वो फाइनल सिलेक्शन तक पहुंचाने में हेल्प करेंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर लें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।